उत्तर प्रदेश में वोटिन के दोरान एक बहुत ही बड़ी खबर निकल कर सामने आई हैं उत्तर प्रदेश के मजफ़ब नगर के मेरापूर में मद्दान के दोरान जम कर हंगामा हो गया के दोरा में बुझ संक्या 178 और 189 के वोटों ने पुलिस पर आरुप लगाया कि पुलिस उन्हें वोट डालने से रोक रही है भारी तादाद में वोटर एक जगा इकठा होकर जम कर नारेबासी करने लगे इस दरम्यान का वीडियो भी सोशल मीडिया पर जम कर वायरल हुआ जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि किस तरीके से वोटर जम कर हंगामा कर रहे है आपको दादे की इस पूरे मसले पर आप समाजवादी पार्टी ने ट्वीट किया है समाजवादी पार्टी ने ट्वीट कर लिखा कि मुझफर नगर की मीरापूर विडान सबाके की थोड़ा में बुझ संख्या 178-189 में पुलिस द्वारा मद्दाताओं को वोट डालने से रोका जा रहा है संग्यान ले चुनावायोग निस्पक्ष मद्दान सुनिश्चित हो आपको दादी की मीरापूर कुंदर की घाजियाबाद खेर सुरक्षित करगल सीमसामव फूलपूर कठेरी और मजवा सीट पर मद्दान शुरू हो गया है यूपी के मुखे निर्वाचन अधिकारी नौदिप रिवना ने बदाया कि चुनाव आयोग ने निस्पक्ष और शांती पून चुनाव के लिए वैपक इंतिसाम किया है आपको अधिकी मजवा नगर के मेरापूर विदान सबाश शेत्र से समाधवादी पार्टी से सुंबुल वाना तो वहीं भारती जंता पार्टी के सयोगी राश्टिय लोग दल्द से मिधलेश पाल चुनावी मैदान में है इस उपचुनाव में RLD बस एक सीट पर चुनाव लड़ रही है और वो सीट यही है तो इस तरीके से हम आपको बता रहे थे कि उतरब्रदेश की कई जगहों पर उपचुनाव के लिए वोटिंग शुरू हो गए है लेकिन मेरापूर यानि जो मजवा नगर है उनके अंतर और इस दर्म्यान का वेडियो भी सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हुआ है और इस पूरे मामले पर समाजवादी पार्टी ने ट्वीट करके निशाना साधा है और चुनाव आयों को संग्यान में इस मसले को लेने की बात कही है सब को हटा दिया गया है मौके पर संत्री वेस्था कायव है और मद्दान फ्री एंट अर्ट अगिशे से चलगा है वीडियो डिस्ट अमरुजाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद